तो बड़ी खबर आ रही है केजरिवाल की डाइट पर देखिये फैसला आज होना है राउस वे नियू कोट आज अपना फैसला सुनाएगा केजरिवाल की हर दिन सलाघ की आ पर मांग जो की गई है डॉक्टर से रोजाना सलाघ की अजासत क्या मिलेगी इस पर लगातार सब की नजर बनी हुई है ED ने केजरिवाल पर बड़ा आरूप लगाया है जेल में आलू पूरी आम खा रहे केजरिवाल ये ED की तरफ से बताया गया ऐसे में लगातार इंसुलिन की मांग अब की जा रही है आम आदिपारी भी लगातार प्रदर्शन कर रही कर तिहार जेल की बाहर जो तस्मीरे निकल कर सामने आई लगातार आम आदिपारी के नेता कारकरता इक खता हुए थे इंसुलिन लेकर पहुँचे थे और उनकी तरफ से का जा रहा था कि इंसुलिन नहीं देया जा रहा है, बीज़पी नहीं देना चाहती है इंसुलिन मुख्यमंत्री केजरिवाल को, यह तीन बड़ी तस्वीरे देखे, पोर्ट में आज पैसला सुना जाएगा, पैसला जो है सुरक्षत रख लिया गया था, क्या यहाँ पर मुख्यमंत्री अ अगातार उनकी तरफ से की जारी है, आज राउसवनी कोट की तरफ से क्या पैसला यहाँ पर आता है, और चलिए हम आपको बताते हैं कि केजरिवाल के सेहत को लेकर आमादनी पार्टी और तीहार प्रशासन का क्या कुछ दावा है, आमादनी पार्टी का दावा है कि और इंसलिन देने से इंकार क्यों किया जा रहा है, केजरिवाल को 22 साल से शुगर है, आमादनी पार्टी लगातार यह कह रही है, बीजेपी की निर्देश पर कुरूरता हो रही है, केजरिवाल की हत्या कि साजश की जा रही है, यह तमाम बातें बड़े आरोप आमादनी पार्टी लगातार लगा रही है, तो वही तिहार का क्या दावा है, तिहार जेल फ्रिशासन के तरफ से क्या किया जा रहा है, एम्स ने केजरिवाल को सलहा दी है, चिंता की कोई बात नहीं है, यह कहा जा रहा है, दवाए जारी रखने की सलहा दी गई है, रोजाना ये भी बताए गया है केजरिवाल ने इंसुलिन की बात नहीं की इंसुलिन देने का कोई सुझाव नहीं ये तिहार जेल की तरफ से कहा गया है यानि उनकी सिती नॉर्मल है उनकी सिचुएशन मिलकुल ही बहतर है उन्हें इंसुलिन की जरुवत नहीं है अर्विंद केजरिवाल जी की इंसुलिन रोके है अर्विंद केजरिवाल जी बारा साल से डाइविटीस के मरीज है चववन यूनिट इंसुलिन रोज लेते आए हैं उनका शुगर लेवल पिछले दस दिन से लगातार तीन सौ कहुचा हुआ है बड़ा अंदेशा हो रहा है अमें इस बात पर साजिश लग रही है ये तीनों लोग जो सीम के दावेदार हैं अब संजे सिंग जीव बनेगे ये तीनों लोग ऐसी बात क्यों कह रहे हैं कि उनको 40 गराम लगाओ इंसुलिन, 40 गराम इंसुलिन लगानी ये डाक्टर तो नही आम आद्मी पार्टी की तरव से मंत्री जो आतिशी है ये बार-बार ये कह रहे हैं कि जो बीचपी है क्रूटा कर रही है और जान भूच कर इंसुलिन नहीं दिया जा रहा है कि जिवाल के सेहत पर संग्राम देखे आज कोट अपना फैसला सुनाएगा आम आद्मी उनका बयान हमने सुना लेकिन जो जेल अथोर्टी है जेल प्रशासन की तरफ से कहा जा रहा है कि उनकी लगाता डॉक्टरों से जाच करवाई जा रही है सलहा उन्हें दिलाई जा रही है और डॉक्टरों का ये कहना है कि उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है उन्हें इंसुलिन क जरुवत नहीं है उनका शुगर लेवल मिल्कुल ठीक है अलग ही आमादी पार्टी का अलग ही यहां पर बाती कहीं जा रही है उनकी तरफ से दलील दी जा रही है कि इतने सालों से अर्विंद केशिवाल जो है लगातार शुगर के पेशन्ट रहे हैं उन्हें इंसुलिन पारोप लगाया कि केशिवाल की हत्या की साजिश की जा रही है भारतिये जनता पार्टी की केंदर सरकार और तिहार जेल एडमिस्टेशन का है वो पक्ष क्या है नहीं साब इनकी कोई शुगर नहीं बढ़ रही नहीं यह बिलकुल नॉर्मल है नहीं हमारे पास जब डॉक इंसुलिन की जबरत नहीं है यह दो पक्ष है किस तरीके से एक चुने हुए मुख्यमंत्री की हत्या की साजिश केंदर सरकार कर सकती है यह कह रहे हैं हमारे स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर हैं देख रहे हैं अर्गंद केशरिवाल जी को क्या दिक्कत है यह मैं पत्र आपक जल यानि की 20 अप्रेल को एम्स को लिखा है और कहा है कि हमको एक डाइबेटिलोजिस्ट एक शुगर या डाइबिटीज के स्पेशलिस्ट को दे दिया जाए और ज्यादा ज्वानकारी के हमारे सेयोगी दिल्ली से बलराम पांडे जुट चुके हैं बलराम एक तरफ टाइब टू डाइबेटिक पेशिंट होने के बावजूद जो डाइट चार्ट है मुक्यमंतरी अर्विंद केशिवाल का उसे पॉलो नहीं किया जा रहा है अब य इस तरीके से आमाद्दी पार्टी आरोप लगा रही है कि दिल्ली के मुक्यमंतरी अर्विंद केशिवाल को इंसुलिन नहीं दी जा रही है जिसकी वज़े से उनकी सेहत पर खराब असर पड़ रहा है और यहीं वज़े है कि आपने देखा होगा कि कल तिहाड जेल के बाह उनकी जो डाइबिटीज है वो 300 के पार है और लगातार पिछले 10 दिनों से बनी हुई है और यहीं वज़े है कि आमाद्दी पार्टी यानि अर्विंद केशिवाल की तरफ से एक अरजी भी राउजवेन्यू कोर्ट में दाखिल की गई और उसमें ये मांग की गई कि उनक आज देखे राउजवेन्यू कोर्ट में जो सुनवाई हुई थी आज राउजवेन्यू कोर्ट अपना पैसला सुनाएगा जेल अथौर्टी की तरफ से जो बातें यहां पर रखी गई थी कि मुख्यमंत्री अर्विंद केशिवाल का बलड शुवगर लेवल जो है उससे हर रोज प्रामर्श की इजाज़त होनी चाहिए और साथ ही उसी डॉक्टर के हिसाब से गर इंसुलिन की जोरत है तो उनको मुख्या कराई जानी चाहिए यहां पर जो सुनवाई हुई है उसमें कोर्ट ने इस बात के संकेत दिये थे कि वो चुकि आरोप पर जोरत है नहीं वो भी एक्सपर्ट जो बोड होगा वो तैकर सकता है तो कोट ने इस बात के संकेत दिये थे क्योंकि जेल अथोटी की तरफ से कोट में भी यह बात कही गई थी कि हमने एम से प्रामर्श लिया है और एम के डॉक्टरों की भी यह राय है कि अभी अर्विन के केजरिवाल को इंसुलिन लेने की जूरत नहीं है और अगर वो इंसुलिन लेते हैं तो उसका गलत असर तक पड़ सकता है दूसरी ओर जो जेल अथोटी के वकील थे और एडी की तरफ से वकील थे उनका यह आरोप था कि अर्विन केजरिवाल उस डाइट को नहीं ले रहे बहुत पर शुक्रिया फिलहाल अब्दूनका